नमस्कार, Since Independence में आपका स्वागत है, मैं हूँ अंचली और आप देख रहे हैं, Trending Today तो आज सोशल मीडिया पर जो विशे या टॉपिक सबसे अधिक trending में हैं, उनमें से सबसे पहला है बलोचस्तान, जी हाँ पाकिस्तान के बलोचस्तान में भीशन ब्लास्ट हुआ है, जिसमें अभी तक 25 लोगों की मौथ हो गई है, जबकि 70 अन्य लोग घायल हो गए है गायलों में कुछ की हालत गंभीर बताई जा रही है ये धमाका बलुचिस्तान के जिला मस्तूंग के अलफला मस्जिद के पास एद मिलाद उन नभी के जुलूस को निशाना बना कर किया गया था बस यही वज़ा है हैश्टेक बलुचिस्तान सोशल मीडिया पर ट्रेंड कर रहा है आजका दूसरा ट्रेंड है पश्चिम बंगाल पश्चिम बंगाल के उत्तर 24 परगना जिले में एक युफ्ती की अजली लाश मिलने का एक वीडियो सोशल मीडिया पर जम कर वाइरल हो रहा है आशंका जाहिर की जा रही है कि लड़की के साथ कुछ गलत हुआ है स्थानिय लोगों के अनुसार लड़की का चहरा बुरी तरह से जल चुका था जिससे उसकी पहचान नहीं हो पा रही थी इस घटना ने एक बार फिर से पश्चिम बंगाल में महिलाओं की सुरक्षा को लेकर सवाल खड़े कर दिये है इसलिए आज पश्चिम बंगाल ट्रेंडिंग लिस्ट में है आज का हमारा तीसरा ट्रेंड है मेनका गांधी इसकौन ने BJP सांसद और पूर्व केंद्री मंत्री मेनका गांधी के उस बयान पर कड़ी प्रतिक्रिया जताई है जिसमें उन्होंने संस्था पर कसाईयों को गाय बेचने का आरोप लगाया था अब इसकौन ने जबर्जस पलटवार करते हुए मेनका पर सौ करोड का मानहानी केस लगा दिया है और मेनका गांधी को पूछा है कि इसकौन ने कसाईयों को गाय कब और कहां बेची थी उन्हें जवाब देना चाहिए इसलिए आज मेनका गांधी ट्रेंडिंग लिस्ट में है आज का चौथा ट्रेंड है निखत जरीन एशिन गेम्स 2023 में भारत के एथलीट्स का शांदर प्रदेशनल लगातर देखने को मिल रहा है अब भारत की स्टार मुक्केबाज महिला खिलाडी निखत जरीन ने महिलाओं के 45-50 किलोग्राम वरक के क्वार्टर फाइनल मुकाबले में जीत हासिल करने के साथ सेमी फाइनल में अपनी जगा को पक्का कर लिया है इसी के साथ अब इस इविंड में भी पतक पक्का हो चुका है और आपको यह भी बता दें कि निखत जरीन पैरिस 2024 ओलंपिक के लिए टिकेट बुक करने वाली भारत की पहली मुक्केबाज बनी है और इस कारण निखत जरीन आज ट्विटर ट्रेंड कर रही है आज का हमारा आखनी यानि की पांचवा ट्रेंड है टॉयलिक पेपर ऑफ इंडिया सोशल मीडिया पर उज्जेन हैश्टेक के साथ टाइमस अफ इंडिया का एक कारटून जम कर शेयर किया गया इसमें दिखाया गया था कैसे उज्जेन के स्थानिय लोग गाय की तो पूजा कर रहे थे पर मदद मागने पर लड़की को धुतकार कर भगा रहे थे अब इस कारटून पर लोगों की प्रतिक्रिया सामने आई है और लोग कह रहे हैं कि बात तो धर्म की है ही नहीं बात तो शर्म की है और टाइमस अफ इंडिया अपना एजिंडा चलाना बंद करे इस घर्टना के बाद लोगों ने टी ओ आई का नाम टाइमस अफ इंडिया की जगा ट्वालेट पेपर अफ इंडिया रग दिया और फिर ये ट्विटर पर ट्रेंड करने लगा तो ये थे आज के सबसे फाइव होट ट्रेंड कल शाम फिर मिलते हैं कल के ट्रेंड के साथ आप देखते रहें ट्रेंडिंग टुड़े और बने रहें सिंस इंडिपेंडेंस के साथ नमस्कार